सेनापति,
जी महाराज।
उस षड्यंत्र की असफलता से शत्रु तो अवश्य ही हार मान गए हैं। सब लोग जाने के लिए तैयार हैं।
हाँ महाराज, लगता है कि सेना की कई टुकड़ियाँ रवाना भी हो चुकी हैं।
तनिक उधर की प्राचीर से जाकर देख तो महमूद की सेना वापस गजनी की तरफ़ ही प्रस्थान कर रही है ना?
अभी देखता हूँ महाराज।
हम्म।
महाराज महाराज, वो लोग वापस गजनी की तरफ़ नहीं जा रहे।
नहीं सर एंट्री मार लो सर थोड़ा दूर से ले लो एक।
अच्छा।
बोलते हुए।
महाराज महाराज महाराज, वे लोग वापस गजनी की तरफ़ नहीं जा रहे।
क्या? गजनी को नहीं जा रहे हैं?
हाँ महाराज।
तो कहाँ जा रही है उनकी सेना?
महाराज, महमूद हमारी गढ़ी से कन्नी काटकर बगल से अपनी सेना समेत मरुस्थल में प्रवेश कर रहा है।
क्या महमूद मरुस्थल में प्रवेश कर रहा है?
हाँ महाराज।
सत्तर वर्ष से मैं इस मरुस्थल का स्वामी रहा हूँ। आज तक मेरी इच्छा के विरुद्ध एक पक्षी तक मरुस्थल में प्रवेश न कर सका और आज ये एक विदेशी लुटेरा मेरे जीवित होते हुए मेरी दृष्टि के समक्ष मेरी अवहेलना करके मरुस्थल में प्रवेश करना चाहता है। मेरे रहते हुए मेरी जन्मभूमि पर कुदृष्टि डालना चाहता है। असंभव! सेनापति, यह असंभव है।
महाराज,
स्मरण रहे, घोघा राणा के वंश में किसी के भी जीवित रहते ये नर पशु हमारे देश पर कुदृष्टि नहीं डाल सके।
किंतु महाराज,
किंतु क्या?
हम क्या कर सकते हैं?
अरे, घोघा राणा का पुत्र और सेनापति होकर पूछता है कि हम क्या कर सकते हैं? मूर्ख, यदि हम शत्रु को मार नहीं सकते तो मर तो सकते हैं। कम से कम अपने नेत्रों से अपने देश की दुर्दशा तो नहीं देखेंगे। जा और साके की तैयारी कर।
साके की तैयारी?
हाँ, जो भी अपने देश पर बलिदान होना चाहे उसके लिए केसरिया वस्त्र और शस्त्रों का प्रबंध कर। जा।